फाइलल दोस्तों क्या आप चाते हैं वीवो का कोई ऐसा फोन जो की काफी कम प्राइज में एक gaming chipset वाला फोन हो और अभी का Lunge हुआ हो दोस्तों फाइलल का एक वीव का फोन लंच हुआ है जो कि दूस्तों गीमिंग चीपसेट वाला है आप इस सारे दोस्तों इसके फीचर आपको बताने वाले हैं जो कि दूस्तों फाइली कल का लंच हो चुका है जी यह दोस्तों यह अभी ट्रीचर अभी फ्लीप कार्ड और अभी तक नहीं आये हैं अंहीश धीकर बहुत चल्द दोस्तों आपको देखने लोंन जर आजेगे क्योंके दोस्तों अनल कर लेक्ट कल का यह फोन लंच हुआ है आपको फोन देखने को नससी लेकिन दुस्तो आपको इसमें काफी बेस्ट चिप से देखने पोना जा रहाएगा चेने तो बात को इसमें ऐसे फोन लंच हुआ है क्लका इसमें क्या क्या फीचर इसमें देखने को नजर आए है फालने इस फोन का नाम आपको बताते हैं दिस्तों बीवो वाई 33T यहां दुस्तों यह एक 4G फोन है लेकिन आपको इसमें गेमी प्रोसेसर वाला चीप से देखने को नजर आने वाला है यहां दुस्तों आपको 6.5 फिंस का FHD प्लोस IPS LCD पैनल वाला डिस्पली देखने को नजर आएगा वही दुस्तों बात तरी फोन के कैमरा के दुस्तों तो बैक साइट ने आपको ट्रिपल रीर केमरा देखने को नजर आएगा जी हां दुस्तों जिसका प्राइवी लेंस आपको 50 Megapixel सेकेंडरी दोस्तों आपको 2 Megapixel का अल्टर वाइड और 2 Megapixel का दीप सेंसर केमरा देखने को नजर आएगा वही दुस्तों आपको 16 Megapixel का फंट देखने को नजर आएगा साथिन दुस्तों इस फोन में आपको 4D Gaming Victoria का सपोर्ट देखने को नजर आएगा दुस्तों बात के लिए फोन के जिपसेट का तो यहां पर वैलकम को तरफ से स्नैप डार गें 680 जिपसेट का 4G supported processor देखने को नजर आएगा यहां दुस्तों यह फोन आपका 4G phone है दुस्तों बात के लिए फोन के यहां पर आउट आपक्स Android 11 लेकिन दुस्तों आपको यहां पर Fanta OS 12 का सपोर्ट देखने को नजर आएगा इसमें दुस्तों आपको USB Type-C port और EDIOS 3.5 mm का सपोर्ट देखने को नजर आएगा यहांने दुस्तों 16,000 maximum मांग के चली दुस्तों यहां भीबो का फोन देखने को नजर आएगा लेकिन दुस्तों अगर आप आगी विरिया में एक्सर्टाइज में इंटर्नल इस्टोरेज वरेंट वाले लेते हैं तो दुस्तों 18,900 लिनाट भी नजर आ सकता है वैसे दुस्तों बात करें यह कलका फोन इंडिया में लच हो चुका है दुस्तों एमेजेन और फिलिप कार्ट पे ट्रीजर इसका बहुत जल्द ही आ जाएगा दुस्तों इस भीवो वाई 33T 4G फोन के बारे में आपका क्या ख्या ले दूस्तों कमेंट सेशन में जरूर ब ले मत्रा